दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे OROP 2 की। क्या गवर्नमेंट पर होगा contempt of court? क्या ये हम चाहते हैं कि OROP तुरंत लागू हो? तो दोस्तों, हम जानेंगे गवर्नमेंट पर HSC के ऑर्डर को ना मानने के चलते क्या कोर्ट अवमानना का केस बनता है। तो सर्वप्रथम तो मैं बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट पर कोर्ट अवमानना का केस बनता ही नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने 16 जून से पहले ही एक्सटेंशन ऑफ टाइम की एप्लीकेशन डाल दी थी और यदि नहीं भी डाली तो तुम्हारी रिव्यू पिटीशन उससे पहले डल चुकी थी, यानी कि जजमेंट जो दिया गया था उसको रिव्यू पिटीशन फाइल होने पर वो जजमेंट क्या हो गया, ख़त्म हो गया, उस जजमेंट का कोई मायना नहीं रहा। तो उसके बाद टाइम उसके बाद टाइम एक्सटेंशन की अपील डल गई। तो गवर्नमेंट तो फॉल्टी रही नहीं, फॉल्टी तो हम ही हो गए, अपने खुद से हम अपने आप में ही फॉल्टी हो गए। और अब हम गवर्नमेंट को इस बात का दोष दें कि कोर्ट अवमानना के लिए आवेदन लगाया जाए तो इसका कोई मतलब नहीं है। मतलब देखो, चलिए ये एक बहस का मुद्दा है जो आप हम सब कर सकते हैं कमेंट्स के द्वारा। तो सर्वप्रथम तो मैं बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट पर कोर्ट अवमानना का केस बनता ही नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने 16 जून से पहले एक्सटेंशन ऑफ टाइम की एप्लीकेशन डाल दी थी। साथ ही 29 जुलाई को एमओडी के डीएसडब्ल्यू द्वारा एक पीआईबी रिलीज की गई और उस पीआईबी रिलीज करके ये क्लियर कर दिया गया कि OROP revision की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है, अंडर प्रोसेस है, यानी कि काम चल रहा है उसके ऊपर और जल्द ही प्रवर्तन में लाई जाएगी। तो अब कोर्ट अवमानना का मामला बना कैसे, कहाँ से बना रहे हैं? हमारे जनरल सतवीर सिंह साहब ट्वीट करके बोल रहे हैं कि ये कोर्ट अवमानना का मामला बनता है, कैसे बनता है? इससे पहले गवर्नमेंट ने 2000 करोड़ रुपए OROP के लिए अलॉटमेंट भी कर दिया था, उसका भी आप वीडियो पहले देख चुके होंगे, इकोनॉमी टाइम में न्यूज़ भी छपी थी उसकी। तो कुल मिला के गवर्नमेंट अभी contempt of court से बरी है। मैं आपको बात बताऊं, ज़बरदस्ती गवर्नमेंट को घेरने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है मेजर जनरल सतवीर सिंह साहब, जो आए दिन ट्वीट्स करते रहते हैं OROP के रिगार्डिंग, क्योंकि लोग उनसे क्वेश्चंस पूछते हैं तो उन्हें उनकी रिप्लाई और अपडेट के लिए ऐसा करना होता है। तो उन्होंने 3 अगस्त को एक ट्वीट किया जिसमें लिखा था, government of India has not resubmitted application to HSC for extension of time, it has not implemented HSC judgment for payment of arrears by 1 July 2019, causing contempt of court, government requested to pay arrear earliest. इसका मतलब है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो टाइम ऑफ एक्सटेंशन की एप्लीकेशन या अपील या एफिडेविट लगाया था वो रिजेक्ट हो गया था किन्हीं कारणों से, पूर्णतः रिजेक्ट नहीं हुआ था, उसको रिसबमिशन के लिए टाइम देते हुए उसको रिजेक्ट किया था। तो उसको दोबारा से उन्होंने फाइल नहीं किया है और गवर्नमेंट ने HSC के जजमेंट जिसमें 1 जुलाई 2019 से एरियर पे करने का आदेश दिया था, उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं की, जो कि कोर्ट की अवमानना का कारण बनता है, ऐसा मेजर जनरल सतवीर सिंह साहब सेना मेडल कहना चाहते हैं। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि जनरल साहब गवर्नमेंट पर contempt of court करने वाले ही हैं या आवेदन करने वाले हैं। अब इसका क्या मतलब है मैं समझाता हूँ आपको शुरू से। 16 मार्च 2022 को OROP का डिसीजन आया। जिस दिन ये डिसीजन आया था सभी ESM बहुत खुश थे और उन्हें उम्मीद थी कि अगले तीन महीने में उनको एरियर और उनका रिवीजन मिल जाएगा और ये बहुत ही अच्छा होता यदि ऐसा हो गया होता। फिर रिव्यू पिटीशन डाल दी गई, यानी कि जजमेंट को क्या कर दिया, जजमेंट को रोक दिया, जजमेंट के ऊपर रिव्यू पिटीशन डाल दी, यानी जजमेंट ख़त्म। अब रिव्यू पिटीशन एक अपने आप में एक फाइल है जो अलग से कार्रवाई शुरू करने के लिए की गई है, एक इनिशिएटिव है। तो फिर टाइम एक्सटेंशन की अपील आ गई, वो अपने आप में एक इनिशिएटिव है। और अब contempt of court की बात चल रही है, जैसा कि आप ट्वीट में देख पा रहे हैं। इससे पहले इन्होंने ट्वीट किया था जनरल साहब ने, जो कि आप देख रहे हैं, government application for extension three month has not yet been listed, it is learn the application had some defect, our review petition has been dismissed on 28 July 2020. Government of India has not yet paid arrears by 1 July 2019 as ordered by the HSC. Our lawyers are analyzing further. साहब ने यहाँ भी यही कहा है कि गवर्नमेंट की जो एप्लीकेशन थी वो रिजेक्ट हो गई और हमारी रिव्यू पिटीशन रिजेक्ट हो गई और हमारे लॉयर्स एनालिसिस कर रहे हैं। ठीक है, अच्छी बात है, एनालिसिस करें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जल्दी से जल्दी एरियर और रिवीजन दिया जाए, ये सब क्या यही मानना है। ये सारा प्रोसेस 16 जून को मिलने वाली OROP 2 को सिर्फ डिले करने का है। RP का मतलब तब तक नहीं जब तक कोई न्यू फैक्ट RP द्वारा उस जजमेंट में ऐड किया जाए। यदि कोई न्यू फैक्ट है ही नहीं तो RP का कोई मतलब नहीं, सिर्फ डिले। जनरल SS साहब जो हैं आखिर करना क्या चाहते हैं ये ना ESM के समझ में आ रहा है ना किसी यूट्यूबर के समझ में आ रहा है। ESM तो सिर्फ OROP 2 का रिवीजन चाहते थे, उनकी एक ना सुनी किसी ने। हर वीडियो में ESM का एक ही सवाल होता है कमेंट में, OROP 2 कब मिलेगा। गौर तलब करेंगे तो आप जान पाएंगे कि RP ने हमारे इस रिवीजन को सितंबर तक डिले कर दिया है और गवर्नमेंट की टाइम एक्सटेंशन अपील, जिसे कुछ खामियों के कारण रीसबमिशन करने के लिए 30 दिन का टाइम दे दिया, वो अभी भी बाकी है। यानी कि आप समझो कि अभी वो और एक महीना खा जाएगी आपका, और फिर वो रिसबमिट करेंगे। गवर्नमेंट जब रिसबमिट करेगी तो उसमें फिर खामी निकाल दी, तीन बार तक तो खामी निकाल ही सकते हैं, तो एक एक महीना करके तीन महीने ये बढ़ जाएंगे। तो आप कहाँ गए बताओ, सितंबर भी क्रॉस हो जाएगा इस हिसाब से। तो तो मैं क्लियरली बताना चाहूँगा कि contempt of court तो यहाँ बनता ही नहीं है, इसको तो आप भूल ही जाओ। और रिव्यू पिटीशन के बाद अब उपचारात्मक याचिका की भी बात चल रही है चर्चा में कि एक उपचारात्मक याचिका भी डाल दी जाए तो ये जो OROP है ये 2023 में खिंच जाएगा। इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट एक अच्छा संगठन है ESM के लिए, इसमें कोई दौरा नहीं है, परंतु ये ज़रूरी तो नहीं कि इसके कुछ मेंबर ही अपने दिमाग की उपज से पूरे ESM को प्रभावित करें, यानी कि पूरा ESM जो है वो इन्हीं कुछ दिग्गजों की वजह से सफ़र करता रहे, ये ज़रूरी नहीं है। संगठन में ESM की पोलिंग भी होनी ज़रूरी है, उनको जानना चाहिए, उनके सामने मत रखना चाहिए और जानना, राय लेनी चाहिए कि भाई कौन कितने प्रतिशत लोग इसके रिवीजन में हैं, कितने प्रतिशत आरपी में हैं, कितने प्रतिशत कुछ और करना चाहते हैं। उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होंगे कि मैं क्या, ये माजरा क्या है, क्या मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। अंतिम तौर पर गवर्नमेंट ही सर्वोपरि है और वो जब चाहेगी तभी वो OROP मिलेगी, लेकिन हम और हमारे संगठन क्यों बीच में अपने रिवीजन को डिले करना चाह रहे हैं, ये समझ से बाहर है। मेरा मानना है कि IESM को ESM को हर पहलू से अवगत करवाते रहना चाहिए और ESM की राय ज़रूर लेनी चाहिए, तभी जाके ESM का भला हो सकता है। That's all for in this video. Jai Hind for the next.